चत्रपती शिवरायाना त्रिवार नवश्का महाराज के राजपाल स्रिमान रमेश बैश जी यहां के करमट मुख्यमंत्री स्रिमान एकनाज शिंदे जी उपमुख्यमंत्री देवेंद्र जी अजीज जी केंद्रव और राज्य सरकार के मंत्री गण सांसद गण विधाय गण और विशाल संख्या में हम सब को आशिरबाद देने के लिए आये हुए मेरे परिवार जन सिर्डीचा या पावन भुमिला माजे कोटी कोटी नमन पांच वर्षा पुर्वी या पवित्र मंदिराला शंभर वर्ष पुर्ण जालेले होते तेवा मला साई दर्सरनाची संधी मिलाली होते आज यहां साई बाबा के आशिरबाद से साड़े साथ हजार करोड प्ये के विकास कारियों का भी सिलान्यास और लोकारपन हुआ है महराष्ट को पांच दसक से जिस निलवंडे डेम का इंतजार था वो काम भी पुरा हुआ है और मेरा सवभाग है कि मुझे अभी वहां जल पुजन का सवभाग मिला आज मंदिल से जुले जिन प्रोजेक्ट का लोकारपन हुआ है उनका सिलान्यास करने का आउसर भी मुझे ही मिला था दर्शन क्यूब प्रोजेक्ट ये पुरा होने से देश भर के और विदेश के भी स्रद्धालूं को बहुत आसानी होगी साथियों आज सुबह ही मुझे देश के एक अनमोल रप्न वारकरी संप्रदाय के वैभव हरी भक्त बाबा महराज सातार करके वैंकुट गमन का दुखत समाचार मिला। उन्होंने किर्टन प्रवचन के मादम से जो समाज जागरन का काम किया। वो आने वाली पीडियों को सदियों तक प्रिणा देगा। उनका बात करने का सरल तरीका, उनकी प्रेम पुर्वग वानी, उनकी शैली लोगों का मन मोह लेती थी। उनकी वानी में जय जय राम कृष्ण हरी भजन का अद्भूती प्रभाव हमने देखा। मैं बाबा महराज सातार करजी को भाव भीनी स्रद्धान लियर पन करता हूँ। मेरे परिवार जनो, देश को गरीबी से मुक्ति मिले, गरीब से गरीब परिवार को आगे बढ़ने का आउसर मिले, यही सच्चा सामाजिक न्याय है। हमारी सरकार सबका साथ, सबका विकास के मंत्र पर चलती है। हमारी डेबल एंजीन सरकार की सरवोच्च प्रात्विक्ता गरीब कल्याण है। आज जब देश की अर्थ बबस्ता बढ़ रही है, तो गरीब कल्याण के लिए सरकार का बजट भी बढ़ रहा है। आज महाराष्ट में एक करोड दस लाख आईश्मान कार दिये जा रहे हैं। ऐसे सभी कार धारकों को पांच लाख रुपिये के मुप्त इलाज की गारंटी है। आईश्मान भारत योजना के तहट गरीबों को मुप्त इलाज देने के देश ने सत्तर हजार करोड रुपिये खर्च किये हैं। गरीबों को मुप्त राशन की योजना पर भी देश चार लाख करोड रुपिये से जादा खर्च कर चुका है। गरीबों के घर बनाने के लिए भी सरकार ने चार लाख करोड रुपिये खर्च किये हैं। ये भी 2014 से पहले के दस वर्षों की तुलना में करीब 6 गुना अधिक है। हर गर जल पहुँचाने के लिए भी अब तक करीब 2 लाख करोड रुपिये खर्च किये जा चुके। पी-म स्वनिदी योजना के जरिये रेडी, ठेले, फुटपांच पर दुकान लगाने वाले साथ्यों को हजारों रुपिये की मदद मिल रही है। अभी सरकार ने एक और नई योजना शुरू किये है। पी-म विश्व कर्मा इससे सुथार, सुनार, कुमार, मुर्तिकार ऐसे लाखों परिवारों को पहली बार सरकार से मदद सुनिश्चित हुई है। इस योजना पर भी 13,000 करोड रुपिये से ज़्यादा खर्च किये जा रहे है। अब यह मैं सारे इतने आंकड़े बता रहा हूं। लाखों करोडों के आंकड़े बता रहा हूं। 2014 के पहले भी आप आंकड़े सुनते थे। लेकिन वो आंकड़े क्या होते थे। इतने लाख का ब्रस्टाचार। इतने करोड का ब्रस्टाचार। इतने लाख करोड का गफला। अब क्या हो रहा है। इतने लाख करोड इस काम के लिए खर्च किये गए। इतने लाख करोड इस काम के लिए खर्च किये गए। मेरे परिवार जनों आज के कारकम में बड़ी संख्या में हमारे शेतकरी शाती भी मौझूद है मैं सबसे पहले उन बाली काओं को बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूँ जिनों ने अभी हमारे सामने हमारे शेतकरी समाज को संदेश देने के लिए दर्ती कहे पुकार का एक बहुत अच्छी नाटी का प्रस्तूत की आप जरूर उसमें से संदेश लेकर के जाएंगे मैं उन सभी बेटियों को बहुत-बहुत बदाई देता हूँ मेरे परिवार जनो पहले किसानों की सूध कोई नहीं लेता था हमने पी-एम किसान सम्मान ने दी इन मेरे शेदकरी भाई बैनों के लिए शुरू की इसकी मदद से देश बर के करोड़ों छोटे किसानों को दो लाग साथ हजार करोड रुपिये दिये गए है यहां माहराश्चा के छोटे किसानों के बैंक खातों में भी सीधे 26,000 करोड रुपिये ट्रांसपर हुए है मुझे इस बात की खुशी है कि महाराश्चा सरकार ने नमो शेदकरी महा सम्मान निदी योजना शुरू की है इसके तहट महाराश्चा के शेदकरी परिवारों को 6,000 रुपिये और अतिरक्त दिये जाएंगे यानि अब यहां के छोटे किसानों को सम्मान निदी के 12,000 रुपिया मिलेंगे मेरे परिवार जनों किसानों के नाम पर वोट की राजनिती करने वालों ने आपको बुन्द बुन्द पानी के लिए तरसाया है आज निलवंडे परियोजना पर जल पूजा हुई है इसको 1970 में स्विकृती मिली थी 1970 में सोचिए यह परियोजना पाँच दसक से लटकी हुई थी जब हमारी सरकार आई तब इस पर तीजी से काम हुआ है अब लेप बैंक कैनाल से लोगों को पानी मिलना शुरू है और जल ही राइट बैंक कनाल भी शुरू होने वाली है राज के सूखा प्रभाविश छेत्रों के लिए बली राजा जल संज्विन योजना भी बरदान सिद्ध हो रही है बसकों से लटकी महरास्तगी 26 और सिचाई परियोजनाओं को केंद्र सरकार पूरा कराने में जुटी है इसका बहुत बड़ा लाफ हमारे किसानों को होगा सुखा ग्रस छेत्रों को होगा लेकिन जब आज इस डेम से पानी मिलना शुरू हुआ है मेरे सभी किसान भाई बेनों को मेरी एक प्रार्थना है ये पानी परमातमा का प्रसाद है एक बुंद भी बानी बरबाद नहीं होना चाहिए पर ड्रॉप मौर क्रॉप जितनी भी आधुनिक टेक्लोलोजी है उसका हमने उप्योब करना चाहिए मेरे परिबार जनों हम सच्ची नियत से किसान के ससक्ती करण में जूटे है लेकिन कुछ लोगों ने महराष्ट में किसानों के नाम सीर्फ और सिर्प्र राजनीती की है महराष्ट के एक वरिष्ट नेता केंद्र सरकार में कई वर्षों तक करशी मंत्री रहे हैं वैसे व्यक्ति गद्रुट से तो मैं उनका सम्मान भी करता हूँ लेकिन उन्होंने किसान के लिए क्या किया साथ साल के अपने कारकाल में उन्होंने देश बर के किसानों से सिर्फ याकड़ा याद रखना साथ साल में देश बर के किसानों से जरफ साड़े तीन लाग करोड रुपिय का MSP पर अनाज खरीदा जबकि हमारी सरकार साथ वर्सों में MSP के रुप में इतने ही समय में साड़े तेरा लाग करोड रुपिय किसानों को दे चुकी है 2014 से पहले दलहन और तिलहन ये किसानों को सिरफ 500-600 करोड रुपिय की खरीद MSP पर होती थी 500-600 करोड जबकि हमारी सरकार एक लाग पंद्रा हजार करोड रुपिय से ज़्यादा दलहन और तिलहन किसानों के बैंक खातों में दे चुकी है जब बेक्रशि मंत्री थे तब किसानों को अपने पैसे के लिए भी बिचोलियों के भरोसे रहना पड़ता था महिनों महिनों तक किसानों को पेमेंट नहीं होती थी हमारी सरकार ने MSP का पैसा डाइरेक किसान के बैंक खाते में बेजने का प्रबंद किया है साथियों हाल में रभी फसलों के लिए MSP की गोषणा की गई है चने के MSP में 105 रुपिये गेऊं और कुसुम के MSP में 150 रुपिये की बड़ोत्री की गई है इससे महाराश्च्ट के हमारे शेतकारी साथियों को बहुत लाब होगा गन्ना किसानों के हितों का भी हम पूरा ध्यान रख रहे हैं गन्ने का मुल्य तीन सो पंदरा रुपिये प्रतिक्विंटल किया जा चुका है बीते नौ साल में करीब सत्तर हजार करोड रुपिये का इथेनोल खरीजा गया है ये पैसा भी गन्ना किसानों तक पहुँचा है गन्ना किसानों को समय पर भुप्तान हो इसके लिए चीनी मिलों सहकारी समित्यों के लिए हजारों करोड रुपिये की मदद दी गई है मेरे परिवार जनों हमारी सरकार सहकारिता आंदोलन को सतक्त करने का काम भी कर रही है देश भर में दो लाग से अधिक सहकारी समित्या बनाई जा रही है देश के किसानों को बंडारण की कोल स्टोरेज की अधिक सुविदाएं मिले इसके लिए भी सहकारी समित्यों को पैक्स को मदद दी जा रही है छोटे किसानों को एपियोज यानि किसान उत्पादक संगों के माद्दम से संगडित किया जा रहा है सरकार के प्रयास से अभी तक देशबर में साड़े साथ हजार चे अधिक एपियोबी बन चुके मेरे परिवार जनों महाराष्ट अपार सामर्थ और अंगिनित संभावनाओं का केंद्र रहा है जितना तेज महाराष्ट का विकास होगा उतनी ही तेजी से भारत विक्षित होगा कुछ महिनों पहले मुझे मुंबई और सिल्डी को कनेक करने वाली बंदे भारत ट्रेन को हरी जंडी दिखाने का आउसर मिला था महाराष्ट में रेलिवे के विस्तार का ये सिल्चिला लगातार जारी है जड़गाओं से भुशावल के बीच तीसरी और चौती रेल लाइन शुरू होने मुंबई हावडा रेल रूट पर आवाजाई आसान होगी इसी तरह सोलापूर से बोरगाओं तक फोर्लेंड रोड के निर्मान से पूरे कौकन खेत्रगी कनेक्टिविटी बैतर होगी इससे उद्योगों को तो भाइदा होगा ही गन्ना, अंगूर और हल्दी किसानों को भी लाव होगा ये कनेक्टिविटी सिर्फ ट्रांस्पोर्ट का नहीं बलकि प्रगती और सामाजिक विकास घाबी नया रास्ता बनाएगी एक बार फिर आप इतनी बड़ी तादाद में आशिरवाद देने आए मैं रदेश से आप सबका बहुत बहुत अभार वेक्ता करता हूँ और आओ हम मिल करके 2047 जब आजादी के 100 साल होगे दुनिया में भारत का नाम विक्सित भारत के रुप में होगा ये संकल पले करके चले बहुत बहुत धन्यवार